हेलो स्टूडेंट्स, आज हम सॉल्व करने वाले हैं Geometry का practice set 4.2। देखो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन हमें क्या दिया हुआ है, construct triangle X Y Z such that Y Z equals to 7.4 centimetre, angle X Y Z, इसका मतलब एंगल वाई हमें दिया हुआ है 45 degree and X Y minus X Z equals to 2.7 centimetre.
So अब हम स्टार्ट करते हैं इसका कंस्ट्रक्शन। देखो यहाँ पे हमें क्या गिवन है वो हमने यहाँ पे लिख लिया। हमें क्या कंस्ट्रक्ट करना है, to construct triangle X Y Z. Solution वाले पार्ट में देखो क्या हो जाएगा, यहाँ पे हमें क्या गिवन है, ये और ये, ये दोनों वैल्यू तो हमें डायरेक्ट गिवन है, बट ये यहाँ पे क्या है, माइनस में गिवन है। इसके पहले वाले प्रैक्टिस सेट में यहाँ पे ये प्लस में दिया हुआ था, बट यहाँ पे हमें माइनस में दिया हुआ है। तो ये हम यहाँ पे लिख लेते हैं, here X Y minus X Z equals to 2.7 centimetre हमें गिवन है। इसका मतलब एक्स वाई में से अगर हम माइनस करेंगे एक्स जेड को तो हमें कितना मिलेगा, 2.7 सेंटीमीटर। इसका मतलब एक्स वाई क्या है, ग्रेटर है, ये ग्रेटर है ना, बड़ा है, तभी तो इसमें से कुछ माइनस किया तो हमें ये मिला। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि जो एक्स वाई है it is greater than X Z. अब देखो सबसे पहले हम इसका रफ फिगर ड्रॉ कर लेते हैं, उसके बाद हम इसका फेयर फिगर ड्रॉ करेंगे। अब हम ड्रॉ करते हैं इसका रफ फिगर, और रफ फिगर बनाना कंपलसरी है because rough figure हम बनाएंगे तभी हमें अंदाजा लगेगा कि हमें कैसे कौन सा वैल्यू लेना है। तो देखो सबसे पहले हम यहाँ पे ले लेते हैं 7.4 सेंटीमीटर, जो क्या होगा इसका बेस होगा, बट यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, ऐसे अंदाजे से ले रहे हैं, एग्जैक्ट मेजरमेंट नहीं ले रहे हैं। तो देखो ये वाला और ये, तो ये पॉइंट को हम ले लेते हैं Y और ये हो जाएगा Z, और ये हमने कितना लिया है 7.4 सेंटीमीटर। नेक्स्ट इंफॉर्मेशन देखो यहाँ पे हमें क्या दिया हुआ है, एंगल Y 45 degree, तो यहाँ पे एंगल Y हम ले लेते हैं 45 डिग्री। सो, अभी हम मेजरमेंट तो नहीं ले रहे हैं, ऐसे ही हम यहाँ पे अंदाजे से 45 डिग्री ले लेते हैं और ये हम थोड़ा सा बड़ा रखेंगे। सो, यहाँ पे हमने मेजरमेंट नहीं लिया है और यहाँ पे ऐसे ही अप्रॉक्स हमने 45 डिग्री ले लिया है। Now next हमें क्या दिया हुआ है, देखो X Y minus Y Z हमें दिया हुआ है 2.7 सेंटीमीटर। तो देखो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ कहीं पे हम आर्क कट करेंगे 2.7 सेंटीमीटर का। तो यहाँ पे हम ले लेंगे 2.7 सेंटीमीटर और ये जो पॉइंट मिलेगा यहाँ से लेके यहाँ तक इसे आपस में ज्वाइन कर लेते हैं। इस पॉइंट को हम लेबल कर देते हैं एस।
उसके बाद वाले स्टेप में क्या करेंगे, एस जेड ये वाला जो सेगमेंट है इसका हम परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करेंगे। सपोज यहाँ पे ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर आ रहा है, सो जब हम एक्सटेंड करेंगे परपेंडिकुलर बाइसेक्टर को तो वो सपोज इस पॉइंट पे कट करता है। तो ये वाला पॉइंट जहां पे ये कट होगा इस पॉइंट को हम लेंगे पॉइंट एक्स, और ये वाली रे है यहाँ पे हम लेबल कर देते हैं पॉइंट टी। उसके बाद एक्स से जेड को हम ज्वाइन कर लेते हैं, इसे हम और थोड़ा एक्सटेंड कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम मेजरमेंट नहीं ले रहे हैं और इसको हम ले लेंगे लाइन एल, एक्स से जेड को हम ज्वाइन कर लेते हैं। सो ये हमने ड्रॉ कर लिया रफ फिगर। अब देखो रफ फिगर में हम देख सकते हैं एक्स वाई जेड, जहां पे ये और ये, ये दोनों आपस में इक्वल है। और अगर यहाँ पे ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, इसका मतलब ये सेगमेंट और ये सेगमेंट ये भी क्या होंगे, आपस में इक्वल होंगे। अब हम यहाँ पे देख सकते हैं कि ये यहाँ से लेके यहाँ तक का सेगमेंट क्या है, एक्स वाई है, और ये क्या है, एक्स जेड है। अगर ये एक्स जेड है तो ये वाला भी सेगमेंट क्या होगा, एक्स जेड होगा, because ये और ये, ये दोनों की लेंथ सेम होती है। सो देखो गिवन इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग क्या था कि एक्स वाई में हम माइनस करेंगे एक्स जेड को तो हमें कितना मिलेगा, 2.7 सेंटीमीटर। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं कि ये सेगमेंट को हम एक्स जेड ले सकते हैं because ये और ये, ये दोनों की लेंथ सिमिलर है। सो एक्स वाई में से हम माइनस करेंगे एक्स जेड को तो हमें कितना मिलेगा, 2.7 सेंटीमीटर। सो हमें यहाँ पे रफ फिगर मिल गई है। अब बिल्कुल ऐसा ही फेयर फिगर हम ड्रॉ कर लेते हैं मेजरमेंट लेके। सो, अब हम ड्रॉ कर रहे हैं fair figure. Fair figure draw करते समय हम बिल्कुल रफ फिगर में जो स्टेप्स फॉलो किए थे बिल्कुल वही करना है। तो सबसे पहले वाई जेड जो बेस है वो हम ड्रॉ कर लेते हैं, कितना, 7.4 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हम ले लेते हैं 7.4 सेंटीमीटर। इसे हम लेबल कर देते हैं, ये हो जाएगा Y और ये हो जाएगा Z। ये हमने कितना ले लिया, 7.4 सेंटीमीटर। नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, एंगल Y ले लेते हैं 45 डिग्री। तो देखो 45 यहाँ पे आएगा, 40 और 50 के बीच में। देखो अब हम ड्रॉ कर रहे हैं एंगल Y। सो यहाँ पे आप जो लाइन ड्रॉ करेंगे ये आपको काफी लंबी लाइन ड्रॉ करनी होगी और यहाँ पे हम इसे नेम दे देते हैं पॉइंट टी। Then उसके बाद हमने यहाँ पे क्या किया था, 2.7 सेंटीमीटर का आर्क कट किया था। सो, अब नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 2.7 सेंटीमीटर का हमने यहाँ पे मेजरमेंट ले लिया कंपास में और पॉइंटर को हम रखेंगे Y में और उसके बाद हम यहाँ पे एक आर्क कट करेंगे।
नाउ इस पॉइंट को हम लेबल करेंगे S, और यहाँ पे हम देख सकते हैं S से लेके Y का डिस्टेंस कितना है, 2.7 सेंटीमीटर। नाउ अब हम क्या करेंगे, एस जेड को ज्वाइन करेंगे। सो ये हमने यहाँ पे ज्वाइन कर लिया। अब हम क्या करेंगे, इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करेंगे। सो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करने के लिए हम यहाँ पे हाफ से ज्यादा का डिस्टेंस लेंगे। यहाँ पे दोनों साइड में हम क्या करते हैं, आर्क कट करते हैं। तो यहाँ पे हमें इंटरसेक्टिंग पॉइंट नहीं मिल रहा है, तो वापस से हम पॉइंटर को रखेंगे पॉइंट जेड में। अब हमें यहाँ पे ये इंटरसेक्टिंग पॉइंट मिल गया है। अब हम क्या करेंगे, ये जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट मिला है ना, वहां पे हम क्या करेंगे, एक लाइन ड्रॉ करेंगे जो इंटरसेक्ट कर रही है इस वाले पॉइंट पे। तो ये जो पॉइंट हमें मिलेगा वो होगा पॉइंट एक्स। सो ये जो रे है ये हो जाएगी लाइन एल, और ये जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट है ये क्या हो जाएगा, एक्स। तो अब हमें यहाँ पे एक्स मिल गया है, एक्स को जेड से हम ज्वाइन कर लेते हैं। सो हमने क्या किया, यहाँ पे एक्स से जेड को ज्वाइन कर लिया है। आप एक काम करना, यहाँ पे ये वाली जो लाइन है ना, ये परपेंडिकुलर वाली, इसको आप डॉटेड लाइन बना लेना। डॉटेड लाइन बनाने से क्या होगा कि ट्रायंगल हमें बहुत इजीली विजिबल होगा। देखो ट्रायंगल एक्स वाई जेड ये हमने कंस्ट्रक्ट कर लिया है, जहाँ पे ये और ये, ये दोनों यहाँ पे इक्वल है, और ये और ये, ये दोनों सेगमेंट यहाँ पे इक्वल है। और ये हो जाएगा इसका conclusion, hence triangle X Y Z is the required triangle. और ये हो जाएगा इसका फेयर फिगर। सो, सबसे पहले हमें क्या करना है, यहाँ पे रफ फिगर ड्रॉ करना है, और जैसा हमने स्टेप्स फॉलो किए रफ फिगर में वैसे ही हमें सेम फेयर फिगर ड्रॉ करना है। इजी है ना इसका कंस्ट्रक्शन। पहले बेस ड्रॉ करना है, फिर यहाँ पे एंगल लेना है, फिर यहाँ पे 2.7 सेंटीमीटर का हमने क्या लिया, यहाँ पे आर्क कट किया, यहाँ से यहाँ पे जॉइंट किया, उसके बाद इसका हमने परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ किया और परपेंडिकुलर बाइसेक्टर को हमने एक्सटेंड किया। जहां पे जिस पॉइंट पे ये इंटरसेक्ट करती है वो क्या होगा, पॉइंट एक्स होगा।
और ये हो जाएगा ट्रायंगल एक्स वाई जेड।
अब हम आते हैं इसके क्वेश्चन नंबर 2 में। यहाँ पे हमें क्या दिया हुआ है, construct triangle P Q R such that. देखो यहाँ पे हमें क्या क्या गिवन है, Q R equals to 6.5 centimetre, angle P Q R equals to 60 degree और P Q minus P R ये हमें कितना दिया हुआ है, 2.5 सेंटीमीटर। कंस्ट्रक्ट हमें क्या करना है, ट्रायंगल पी क्यू आर। अब हम स्टार्ट करते हैं इसका सॉल्यूशन। देखो यहाँ पे हमें क्या दिया हुआ है, P Q minus P R, ये हमें कितना दिया हुआ है, 2.5 सेंटीमीटर। इसका मतलब यहाँ पे जो पी क्यू है वो ग्रेटर है पी आर से।
अब हम पहले ड्रॉ कर लेते हैं इसका रफ फिगर, उसकी हेल्प से फिर हम फेयर फिगर ड्रॉ करेंगे। तो देखो क्यू आर हमें कितना दिया हुआ है, 6.5 सेंटीमीटर। सपोज कि ये क्या है, 6.5 सेंटीमीटर है और ये क्या है Q और ये वाला पॉइंट कौन सा है R। नेक्स्ट स्टेप में एंगल Q हम ड्रॉ कर लेते हैं 60 डिग्री। सो हमने अभी यहाँ पे मेजरमेंट नहीं लिया है, ऐसे अंदाजे से हमने क्या लिया 60 डिग्री। ना उसके बाद हमें PQ minus PR, देखो यहाँ कहीं पे P आएगा, सो PQ minus PR, इसकी डिस्टेंस हमें कितनी दी हुई है 2.5 सेंटीमीटर। तो इस तरफ कहीं पे हम आर कट करेंगे तो यहाँ पे इस पॉइंट को हम ले लेते हैं पॉइंट S। तो ये जो आर्क होगा, सो ये दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी होगी 2.5 सेंटीमीटर। फिर S से R को हम ज्वाइंट कर लेते हैं। सो हमने यहाँ पे क्या किया, एस आर को ज्वाइंट कर लिया। उसके बाद यहाँ पे क्या करेंगे, इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करेंगे। तो जो भी परपेंडिकुलर बाइसेक्टर आएगा उस लाइन को हम एक्सटेंड करेंगे जो यहाँ कहीं पे कट करेगा, और जिस पॉइंट पे कट करेगा उसे हम लेंगे पॉइंट पी। सो यहाँ पे ये वाला पॉइंट कौन सा हो जाएगा, पॉइंट पी। नाउ अब हम क्या करेंगे, पी से आर को ज्वाइंट कर लेते हैं। सो ये हमने क्या किया, P से R को ज्वाइंट कर लिया। तो अब हम देख सकते हैं कि यहाँ पे ये और ये, ये दोनों की लेंथ इक्वल है, इसकी और इसकी, ये दोनों की लेंथ इक्वल है। और यहाँ पे P R is equals to P S, तो यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है ये क्या होगी, पी आर के इक्वल है। तो ये क्या हो जाएगा, P Q minus P R equals to कितना हो जाएगा, 2.5 सेंटीमीटर। तो ये हमने ड्रॉ कर लिया रफ फिगर। सो, अब इसकी हेल्प से हम फेयर फिगर भी ड्रॉ कर लेते हैं। यहाँ पे जो स्टेप्स हमने फॉलो किए थे वही बिल्कुल हम फॉलो करेंगे फेयर फिगर ड्रॉ करने के लिए। देखो ये वाले क्वेश्चन का फेयर फिगर थोड़ा अजीब है, अजीब है मतलब कुछ ज्यादा ही लंबा है कि बिल्कुल पेज से बाहर निकल जाता है। तो that's why हम इसकी शुरुआत ही बिल्कुल नीचे से कर रहे हैं, क्योंकि पेज से बाहर निकलेगा तो फिर कहाँ जाएगा हमें दिखाई नहीं देगा। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, नीचे से स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहले क्यू आर कितना दिया हुआ है, 6.5 सेंटीमीटर, तो वो हम ले लेते हैं 6.5 सेंटीमीटर। ये क्या हो जाएगा Q और ये हो जाएगा R, ये कितना हो गया 6.5 सेंटीमीटर। उसके बाद एंगल Q हम ड्रॉ कर लेते हैं 60 डिग्री। ये वाला जो पॉइंट है ये कितना आ रहा है 60 डिग्री। ये आपको बहुत आगे तक काफी लंबा आपको ड्रॉ करना है। सो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये मैंने कितना लंबा ड्रॉ किया है।
ओके, मतलब मेरे स्क्रीन के भी बाहर चला जा रहा है ये। तो ये कितना हो गया, 60 डिग्री। ना नेक्स्ट स्टेप में हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे हम मेजरमेंट ले रहे हैं 2.5 सेंटीमीटर का। उसके बाद पॉइंटर को हम रखेंगे पॉइंट क्यू पे और यहाँ पे हम क्या करेंगे, आर्क ड्रॉ करेंगे। जहाँ पे ये आर्क ड्रॉ किया है ये इंटरसेक्टिंग पॉइंट है, इसे हम लेंगे पॉइंट एस और ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा 2.5 सेंटीमीटर। अब एस से आर को हम ज्वाइंट कर लेते हैं। तो ये हमने क्या किया, एस से आर को ज्वाइंट कर लिया। अब हम क्या करेंगे, इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करेंगे। सो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करने के लिए हमने यहाँ पे हाफ से ज्यादा का डिस्टेंस लिया है। उसके बाद हम यहाँ पे ये आर्क कट कर रहे हैं, दोनों साइड में इधर हम आर्क कट करेंगे। सो, हमें यहाँ पे इंटरसेक्टिंग पॉइंट मिल गया है ये और ये। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे लाइन ड्रॉ करना है और बहुत ही लंबी लाइन ड्रॉ करनी है जो आगे जाके इस वाले लाइन को कट करे। मैं क्या कर रही हूँ, मैं यहाँ पे इसको लंबा करती जा रही हूँ, देखती हूँ आगे जाके ये कहाँ पे ज्वाइंट होगा। अब मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये कहाँ पे ज्वाइंट हुआ है। ये देखो, ये मैंने कितना लंबा ड्रॉ किया है, यहाँ से स्टार्ट किया है और कहाँ पे जाके ये ज्वाइंट हुआ है। मतलब बिल्कुल ऐसे बॉटम से मैंने स्टार्ट किया था ये ट्रायंगल को ड्रॉ करना और ये बड़ी वाली नोटबुक है और देखो ये कहाँ पे बिल्कुल ऐसे एंड पे आके, मतलब thank God ये यहाँ पे टच तो हो गई, वरना मुझे लग रहा था कि इसके भी बाहर निकल जाएगा। आप लोग ये काम करना, टू लाइन को लीव करके बिल्कुल यहाँ से ड्रॉ करना स्टार्ट करना। तो उससे क्या होगा कि यहाँ पे ये आपको लाइन को शो करने के लिए थोड़ा सा जगह बच जाएगा। तो ये वाला जो पॉइंट जहाँ पे मीट हुआ है उसे हम ले लेते हैं पॉइंट पी, और जो इधर वाला था वो क्या था, टी था। अब हम क्या करेंगे, ये पी को हम ज्वाइंट करेंगे इस आर से। पी आर को ज्वाइन कर लिया। सो यहाँ पे मैंने ये बड़ा वाला स्केल यूज किया है, वरना छोटा स्केल यूज करेंगे ना, टू टू टाइम्स हम करके करेंगे तो एग्जैक्टली वो नहीं आएगा। तो इसके साथ ही हमने ये triangle P Q R construct कर लिया है। सो यहाँ पे आप लिख लेना फेयर फिगर और ये हो जाएगा इसका conclusion. Hence triangle P Q R is the required triangle. यहाँ पे परपेंडिकुलर है तो यहाँ पे ये 90 डिग्री का आप साइन लगा लेना और यहाँ पे शो कर देना कि ये दोनों सेगमेंट इक्वल है और ये दोनों सेगमेंट भी इक्वल हैं।
हम आते हैं इसके क्वेश्चन नंबर थ्री में। देखो यहाँ पे हमें क्या दिया हुआ है, construct triangle ABC such that BC हमें गिवन है सिक्स सेंटीमीटर, एंगल एबीसी हमें गिवन है हंड्रेड डिग्री और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये क्या है, ऑब्ट्यूस एंगल है। उसके साथ में हमें क्या गिवन है, AC minus AB equals to two point five centimetre. हमें कंस्ट्रक्ट करना है ट्रायंगल एबीसी। तो अब हम स्टार्ट करते हैं इसका solution. Here AC minus AB equals to ये कितना दिया हुआ है 2.5 centimetre, therefore AC is greater than AB. पिछले दो क्वेश्चंस हमने जो सॉल्व किए हैं उससे ये थोड़ा सा डिफरेंट है। अभी हम सॉल्व करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। तो अब हम इसका रफ फिगर ड्रॉ कर लेते हैं। रफ फिगर ड्रॉ करने के लिए सबसे पहले इसका बेस हम ड्रॉ कर लेते हैं। बेस हमें क्या दिया हुआ है, बीसी, जो कितना दिया हुआ है सिक्स सेंटीमीटर। तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं बी और ये हो जाएगा सी। ये हमें कितना गिवन है सिक्स सेंटीमीटर। अब यहाँ पे एंगल बी हम ड्रॉ कर लेते हैं हंड्रेड डिग्री। देखो हंड्रेड डिग्री जो है वो थोड़ा इस तरफ आएगा बिकॉज ये क्या है, ऑब्ट्यूस एंगल है। तो यहाँ पे ये थोड़ा सा हम लंबा इसको रख लेते हैं। सो ये हो गया हंड्रेड डिग्री एंगल बी। देखो पॉइंट ए जो है वो इस तरफ कहीं पे आएगा, तो ये क्या होगा, यहाँ से यहाँ तक क्या होगा, एसी होगा। देखो हमें जो इक्वेशन दी हुई थी उसके अकॉर्डिंग एसी यहाँ पे लेफ्ट साइड में है और एबी यहाँ पे राइट साइड में है। बट यहाँ पे अगर ए पॉइंट आएगा तो हम देख सकते हैं कि जो एसी होगा वो इस तरफ मतलब राइट साइड में है और एबी यहाँ पे लेफ्ट साइड में आ रहा है। इसके पहले जो भी हमने क्वेश्चंस किए थे तो हमने देखा था कि जैसे एक्स वाई यहाँ पे क्या है, लेफ्ट साइड में है, तो देखो यहाँ पे एक्स वाई ये इधर लेफ्ट साइड में था, एक्स जेड यहाँ पे राइट साइड में था, तो यहाँ पे भी एक्स जेड राइट साइड में था। क्वेश्चन नंबर टू में भी हमने देखा था कि जो पी क्यू जो है वो लेफ्ट साइड में था, तो देखो पी क्यू यहाँ पे लेफ्ट साइड में था और पी आर राइट में है, तो पी आर इधर राइट में है। बट इस क्वेश्चन को हम ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे एसी जो है वो लेफ्ट साइड में है, बट फिगर में इधर वो राइट साइड में आएगा और ए बी यहाँ पे राइट में है तो ए बी इधर लेफ्ट साइड में आएगा। तो हम क्या करेंगे, जो पॉइंट हम यहाँ पे ले रहे थे ना, यहाँ पे हम लेते थे ना आर कट करते थे, उसके बाद यहाँ से यहाँ पे ज्वाइन करते थे, तो उसको थोड़ा सा उल्टा करेंगे। मतलब ये जो हमने एंगल लिया है ना, ये एंगल को हम थोड़ा सा लंबा करेंगे और यहाँ पे नीचे के साइड में हम क्या करेंगे, टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर लेंगे। हम क्या करेंगे, ये जो एंगल वाली लाइन थी ना, इसको हमने थोड़ा सा लंबा किया और क्या करेंगे कि इस तरफ यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस तरफ आर्क कट करेंगे। ये आर्क कितना रहेगा, 2.5 सेंटीमीटर का, जो हमें क्वेश्चन में गिवन है। तो फिलहाल हम रफ फिगर ड्रॉ कर रहे हैं तो हम यहाँ पे मेजरमेंट नहीं ले रहे हैं। इस पॉइंट को हम ले लेते हैं पॉइंट डी, उसके बाद डी से सी को हम ज्वाइन करेंगे। देन उसके बाद हम क्या करेंगे, सी डी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करेंगे और इसका जो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर सपोज यहाँ पे आया इसका मिड पॉइंट, तो यहाँ से हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे जो यहाँ पे कहीं जाके इंटरसेक्ट करेगी। सो इस वाले लाइन में जहाँ पे ये इंटरसेक्ट करेगी वो पॉइंट कौन सा होगा, पॉइंट ए।
सो ये वाला पॉइंट कौन सा हो जाएगा, पॉइंट ए। उसके बाद हम क्या करेंगे, ये ए से सी को हम ज्वाइन कर लेंगे। सो ये हो गया इसका रफ फिगर। बिल्कुल इसी तरह अब हम फेयर फिगर ड्रॉ करेंगे। देखो अभी मैंने आपको लेफ्ट राइट वाला कॉन्सेप्ट बताया है कि अगर ये राइट साइड वाला लेफ्ट साइड में आ रहा है तब हम क्या करते हैं, यहाँ पे नीचे के साइड में लेते हैं, तो वो आपको ध्यान रखना है। बाकी जैसा हमने किया है बिल्कुल वैसा ही ड्रॉ करना है। बस 2.5 सेंटीमीटर को यहाँ लेने की जगह हमने क्या किया है, इधर लिया है। सो अगर AD और AC equal है तो यहाँ से यहाँ तक क्या हुआ, AC हुआ, और AC में से AB को हम माइनस करेंगे तो हमें कितना मिल रहा है, 2.5 सेंटीमीटर। सो अब हम इसका फेयर फिगर भी ड्रॉ कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम ले लेते हैं 6 सेंटीमीटर। सो ये क्या हो जाएगा, BC, ये हमने कितना ले लिया, 6 सेंटीमीटर। अब यहाँ पे एंगल B हम ड्रॉ करते हैं 100 डिग्री। प्रोटेक्टर की हेल्प से देख सकते हैं, ये देखो ये हमें दिख रहा है 100, तो ये वाला पॉइंट यहाँ पे क्या होगा, 100। सो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में इसको हम नीचे भी एक्सटेंड कर रहे हैं। अब हम क्या करते हैं, ये नीचे के साइड में 2.5 सेंटीमीटर का आर्क कट करते हैं। सो यहाँ पे हमने ये मेजरमेंट ले लिया 2.5 सेंटीमीटर का और इधर हम आर्क कट करेंगे। तो ये जो पॉइंट मिला है इसे हम ले लेते हैं पॉइंट डी। अब डी से सी को ज्वाइन कर लेते हैं। अब हम क्या करेंगे, इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करेंगे। इसका नहीं करना है, इसका करना है। सो हमने यहाँ पे क्या किया, ये हाफ से ज्यादा का डिस्टेंस लिया और उसके बाद यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, ये आर्क कट कर रहे हैं दोनों साइड में। अब इसको हम रखेंगे पॉइंट सी में। तो हमें यहाँ पे ये इंटरसेक्टिंग पॉइंट मिल गए हैं। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, लाइन ड्रॉ करेंगे और इतना लंबा लाइन ड्रॉ करेंगे जो आगे जाके इस वाली लाइन को कट करे। जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट मिलेगा वो क्या होगा, पॉइंट ए होगा। तो फिलहाल हम यहाँ पे क्या करेंगे, डॉटेड लाइन ड्रॉ करेंगे। एक्चुअली में जो परपेंडिकुलर आप ड्रॉ करोगे ना उसको डॉटेड लाइन से ही ड्रॉ करना। सो हमने ये डॉटेड लाइन से ये इंटरसेक्टिंग पॉइंट को ज्वाइन किया और यहाँ पे ये पॉइंट ए में मीट कर रहे हैं। अब हम क्या करते हैं, ए से इस सी को ज्वाइन कर लेते हैं। सो, अब हमने ये ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट कर लिया है और ये AD और AC का डिस्टेंस सेम है। परपेंडिकुलर का साइन लगा दिया और इसके साथ ही हमारा कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो जाता है। Hence triangle ABC is the required triangle.
सो बच्चों, इसके साथ ही हमने practice set 4.2 कंप्लीट कर लिया है। अब हम जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आया होगा। ये कंस्ट्रक्शन काफी इजी है एंड आई होप आप ये अच्छे से करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो, और अगर ऑलरेडी आप कर चुके हैं तो thank you so much. So बच्चों, आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye, practice well and all the best for your exam.